हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel. सुबह के छः बज रहे हैं, मैंने खुद के लिए चाय बना लिया है। पहले चाय पी लेती हूँ, फिर आप सबसे मिलती हूँ। मैं आ गई हूँ किचन में, बच्चों के लिए लंच बनाना है। आप देख सकते हैं, एक तरफ मैंने दूध उबालने के लिए रख दिया है। sendwich बनाना है मुझे, बहुत सिंपल सी sendwich बच्चे यूज करते हैं, उन्हें ज़्यादा तामझाम नहीं चाहिए, तीखा भी नहीं चाहिए। बहुत सिंपल सी sendwich बनाने वाली हूँ। ब्रेड को मैंने सेक लिया है, आप देख सकते हैं। वैशाली का यहाँ पे मैंने ब्रेड यूज़ किया हुआ है, मेयोनीज़ और सहजवान चटनी का यूज़ किया हुआ है। आप देख सकते हैं ब्रेड को मैंने अच्छे से सेक लिया है और इसमें मेयोनीज़ और सॉस को मैंने लगा दिया है। अंडे को मैंने पहले से घोल के रख दिया था। मैं यहाँ पे ऑमलेट बना ले रही हूँ। मैंने इसमें ऑनियन वगैरह का यूज़ नहीं किया है, बच्चों को तीखा भी पसंद नहीं। ऐसे लंच के टाइम में जब खाने जाते हैं तो sendwich ठंडा हो चुका होता है, तो ज़्यादा अच्छा भी नहीं लगता, उन्हें पसंद भी नहीं है। इसलिए बहुत सिंपल सादा sendwich बना के मैं उनके लंच में देती हूँ। ज़्यादातर तो लंच में पराठा ले जाते हैं, लेकिन आज उन्होंने फरमाइश किया कि sendwich ले जाना, इसलिए मैंने वही बना दिया उनके लिए। फटाफट से हो भी गया। आप देख सकते हैं sendwich मैंने बना के रेडी कर दिया है। मैं लंच में रख देती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। फ्रेंड्स, बच्चे स्कूल जा चुके हैं, मैं दोपहर के लंच की तैयारी कर रही हूँ। ग्यारह बज चुके हैं, मैं लंच की तैयारी करने जा रही हूँ। यहाँ पे मैं सिंपल सी भाजी बनाऊँगी और लौकी की भी भाजी बनाऊँगी। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ कट करने के लिए सब्जियों को निकाल लिया है। लौकी भी कट हो चुकी है और आलू भी कट हो चुका है। यहाँ पे ऑनियन मैं ब्राउन कर रही हूँ। दोनों साइड मैं पहले सब्जी को बना लूँगी। आप देख सकते हैं ऑनियन को मैंने ज़्यादा यूज नहीं किया है, बिल्कुल हल्का सा ऑनियन इसमें यूज़ कर रही हूँ लौकी की सब्ज़ी में। और यहाँ आलू की सूखी ड्राई भाजी बनानी है, इसमें भी मैंने कोई मसाला नहीं ऐड करना है, सिर्फ ऑनियन और ग्रीन चिली पे ही बनाऊँगी। सब्जी को अच्छे से वाश करके मैंने लौकी को बॉयल कर लिया है। दो सीटी आने तक मैंने इसे बॉयल कर लिया है। आलू को भी चॉप करके अच्छे से वाश कर लिया, आप देख सकते हैं। ऑनियन हमारी ब्राउन हो चुकी है, इसमें लौकी को हम ऐड कर देंगे। मैं बहुत सिंपल सी यहाँ पे सब्जी बना रही हूँ। अगर आपको मसाला पसंद हो तो इसमें मसाले को भी ऐड कर सकते हैं। लौकी को मैंने ऐड कर दिया है। स्वाद अनुसार इसमें नमक को ऐड करेंगे। दूसरे साइड भी ऑनियन हमारी ब्राउन हो चुकी है, इसमें आलू को हम ऐड कर लेंगे। इसमें मैं कोई मसाला ऐड नहीं कर रही, सिर्फ नमक और ग्रीन चिली और ऑनियन पे बना रही हूँ। अगर आपको मसाला पसंद हो तो इसमें हल्का सा मसाला भी ऐड कर सकते हैं। मैं ड्राई भाजी बना रही, बच्चों को ज़्यादा पसंद आती है ड्राई भाजी, इसलिए मैं यही बना रही हूँ। आप देख सकते हैं सब्जी हमारी कुक हो रही है। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती हो तो कमेंट करिएगा और थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को पुश कर लीजिएगा ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सब्जी हमारी बन रही है, तब तक दाल चावल की भी तैयारी कर लेती हूँ। दाल को मैंने अच्छे से वाश करके इसमें नमक, हल्दी और तेल को ऐड कर दिया है। चावल को भी भिगो के मैंने रख दिया है। का चावल का यूज़ करती हूँ, इसलिए मैं एक दो घंटे पहले उसे भिगो के रख देती हूँ।
अब देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी बन के रेडी हो चुकी है। एक सब्ज़ी हमारी बन के रेडी हो गई है। मैं दूसरे साइड में रोटी भी बना लेती हूँ। मुझे थोड़ी सी रोटी बनानी है तो फटाफट से मैं रोटी भी बना लेती हूँ। मुझे ज़्यादा रोटी नहीं बनानी है क्योंकि मैं चावल भी बना रही हूँ साथ में। मैंने एक साइड चावल बनने के लिए रख दिया है और दूसरे साइड से मैंने रोटी बना लिया है। मैं रोटी बनाऊँगी तब तक मेरा चावल भी बन के रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं रोटी हमारी बन के रेडी हो चुकी है, सब्ज़ी भी हमारी बन के रेडी हो चुकी है। सब्ज़ी और रोटी हमारी बन के रेडी हो चुकी है। दाल भी हमारी यहाँ पे रेडी है। दाल में हम तड़का लगा देते हैं। मैं जीरे का तड़का लगा रही हूँ, आप अपने पसंद के हिसाब से तड़का लगा सकते हैं। दाल भी हमारी बन के रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं दूसरे साइड मैंने चावल बनने के लिए रख दिया है। चावल बन रहा है तब तक हम दूसरा काम कर लेंगे। वैसे किचन में खड़े होके वेट करने से अच्छा होता है कि साइड से हम कोई काम करते चलें और किचन की क्लीनिंग भी करते चलते हैं तो फटाफट से काम भी निपट जाता है और किचन भी हमारा बिल्कुल क्लीन हो जाता है। शाम को मुझे मटर की सब्ज़ी बनानी है, इसलिए मैंने मटर को इसी वक्त छील लिया है। अब देख सकते हैं सारे मटर को मैंने छील लिया है। इसके छिलकों को हटा के हम क्लीन कर लेते हैं। अगर साथ साथ में काम करते चलो तो क्लीनिंग भी होती जाती है और कुकिंग भी हो जाती है। हमें समझ में नहीं आता है, ज़्यादा झमेला भी नहीं होता है काम करने में। अक्सर ऐसे उलझन होने लगती है कि कौन सा काम करें और कौन सा बाद के लिए रख दें। तो कुकिंग करते हुए जो छोटे छोटे काम होते हैं उसे निपटा लेना चाहिए। मैंने पहले से कपड़े को फैलाया हुआ था, कपड़े सूख चुके हैं, मैं सारे कपड़े को उठा लेती हूँ। आप देख सकते हैं सारे कपड़े को मैंने उठा लिया है, इसे मैं फ़ोल्ड कर लेती हूँ। फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग अगर थोड़ा सा भी पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ब्लॉग को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।